Hello everyone, how are you all. तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं DSSSB का PGT physical education paper जो 2018 में हुआ था मेल का। ओके, तो इसमें जो है काफ़ी सारे हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चंस, लगभग 200 करीब इसमें क्वेश्चन आए थे और ये पूरा का पूरा वीडियो जो है मुझे दो पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा, नहीं तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखें, हो सकता है इसका नेक्स्ट पार्ट भी जल्दी आए। तो चलते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following, uh, courses are not offered at NIS under SAI? तो NIS के अंदर कौन सा ऑफर कोर्सेज नहीं आते हैं? Diploma, certificate course in coaching या masters degree in physical education या मास्टर्स ऑफ स्पोर्ट्स कोचिंग। तो यहाँ पर जो है M P of physical education वो नहीं कराता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, school games federation of India was in the year. तो जो स्कूल फेडरेशन है वो किस ईयर में फॉर्म, फॉर्म्ड हुई थी ये आपको बताना है। 56, 53, 54 या 55। तो the right answer is 54। Next question देखते हैं क्या कह रहा है, which of the following cities to not have the SAI regional centre? Imphal, Gandhinagar, Bangalore. Okay, the right answer is all of the above. ना इम्फाल में है, ना बेंगलोर में है, ना गांधीनगर में। Okay, okay, school games federation of India was formed in the year, ये तो हो गया। ये एट देख लेते हैं। Dash is also known as Newton second law of motion, gravitational law of inertia, law of acceleration, law of momentum. So law of acceleration होता है सेकंड लॉ न्यूटन का, और डी इसमें कह रहा है लॉ ऑफ मोमेंटम भी उसको बोलते हैं। तो राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। यहाँ पर देखते हैं क्या कह रहा है, Maka trophy is awarded every year to the best sporting university in India. जो माका ट्रॉफी है स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी ऑफ इंडिया की बेस्ट यूनिवर्सिटी को दी जाती है, तो वो किसके द्वारा दी जाती है ये पूछ रहा है। तो साई या ई आई यू या फिर all university of sports federation या एन आई एस। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा ए आई यू। ओके, नेक्स्ट देखते हैं क्या कह रहा है, fourth one, the length of the badminton court of single is 13.40, 13.44, 13.55 और 13.570। Okay, the right answer is 13.40। ये देख लेते हैं, lower performance in sports competition is due to motivation, fear of failure, anxiety और एग्रेशन।
So the right answer is anxiety, क्योंकि मोटिवेशन तो परफॉर्मेंस को बढ़ा भी बढ़ाता ही है। फियर ऑफ फेलियर हो सकता है कि वो घटाए, लेकिन मेन रीज़न नहीं होगा, क्योंकि एनजाइटी में ही ये चीज़ आ जाएगी, एग्रेशन भी इसी में आ जाएगा। तो anxiety is the right answer, C. Next question, dash is dash has greater food value, कि किसमें फूड वैल्यू ज़्यादा है, ब्राउन एग में या वाइट एग में, बोथ में, या फिर कि डक एग में। तो देखिए मैं बता दूं आपको, ब्राउन और वाइट एग से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, दोनों में सेम अमाउंट में आपके न्यू-, न्यूट्रिशन इंग्रेडिएंट्स होते हैं आपके। तो C is the right answer. यहाँ पे देख लेते हैं, the weight of discus for competition purpose in man section at Olympic is 1.55। तो ओलंपिक में पूछ रहा है मैन का डिस्कस वेट कितना होता है, टू के जी या टू पॉइंट वन फाइव या two point five K G. So the right answer is two K G. Okay, B is the right answer. इधर देख लेते हैं, in human body total number of vitamin 13, 10, 11 या 12। So A is the right answer, 13। Okay, 13 हमारी विटामिन होते हैं बॉडी में, बॉडी में जो रिक्वायरमेंट करती है बॉडी। ओके, 6 देख लेते हैं, the term free throw is used in. देखिए फ्री थ्रो यूज्ड बास्केटबॉल में ही किया जाता है, ठीक है, वहाँ से बाहर से अंदर की तरफ फ्री थ्रो करते हैं, तो इसमें और आगे जाने की ज़रूरत नहीं है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, estimation of body fat is measured using instrument. तो जो बॉडी फैट है वो किसके द्वारा मेज़र किया जाता है, तो जो हमारा डायनोमीटर है वो हमारे स्ट्रेंथ के लिए यूज़ होता है, स्ट्रेंथ मेज़र करने के लिए। गोनियोमीटर हमारा angle of the joint measure करने के लिए इंप्रूव होता है। फ्लेक्सोमीटर फ्लेक्सिबिलिटी मेज़र करने के लिए यूज़ होता है। और स्किन फोल्ड कैलिपर जो है ये हमारा फैट परसेंटेज करता है। तो A is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं, एक a good leader will always strive to influence dash of his subordinates. तो जो एक गुड लीडर होता है वो किस चीज़ को वो देखता है, मतलब हमेशा इसको ध्यान रखता है। तो इसका जो राइट आंसर है बिहेवियर, एटीट्यूड, बिलीफ या फिर आपका all of the above. So all of the above is the right answer, D. Okay, यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। Games such as archery, wrestling, chess are contribution of Indian culture, Indian tradition, Indian civilization या इंडियन किंगडम। तो किसकी देन है आर्चरी और रेसलिंग जैसे गेम जो है हमारे, वो किस चीज़ की देन है? तो इंडियन कल्चर की देन है। ओके, ए ये देखते हैं, in which of the follow, which of this sports India has not won Olympic medal till date. कौन से आपके गेम में अभी तक ओलंपिक में मेडल नहीं लिया है इंडिया ने? तो रेसलिंग, आर्चरी या शूटिंग या फिर टेनिस। और तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा राइट आंसर वो आर्चरी हो जाएगा। Okay, so the next question is which of the following is not an Indian origin sports? Kabaddi, kho kho, hockey या फिर बैडमिंटन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा D, hockey. Okay, what is the angle at which the sector is marked for throwing event in track and field? तो जो ट्रैक एंड फील्ड का जो थ्रोइंग, थ्रोइंग सेक्टर होता है वो कितना होता है? फोर्टी डिग्री का, फोर्टी फाइव डिग्री का, थर्टीन पॉइंट नाइन टू का, या फिर फोर्टी फोर डिग्री का, या फिर थर्टी सिक्स डिग्री का। तो B is the right answer. Thirty four point nine degree का उसका सेक्टर रहता है जिसमें वो उसको फेंकता है डिस्कस को। Due to World War First and Second, Olympic Games were not held in the year. First World War और सेकंड कौन से आप ओलंपिक नहीं हुए थे? तो it is the very basic question जो आपको आना ही चाहिए। तो ये nineteen ninety six, forty, forty four, तो देखिए कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि उन्नीस सौ सोलह में हुआ था जब वर्ल्ड वॉर, तब भी हमारा बर्लिन ओलंपिक कैंसिल हुआ था, चालीस वाला भी हमारा कैंसिल हुआ था, टोक्यो वाला और पेरिस वाला भी हमारा कैंसिल हुआ था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Three seconds rule is applicable for the game of kabaddi, kho kho या आपका बास्केटबॉल या बैडमिंटन। तो जो राइट आंसर हो जाएगा आपका थ्री सेकेंड जो हमारा रूल होता है वो बास्केटबॉल में होता है। रिंग के नीचे आप थ्री सेकेंड से ज़्यादा बॉल लेकर नहीं खड़े हो सकते। Which of the following is not a component of warm up? Okay, warm up का कंपोनेंट कौन नहीं है? स्ट्रेचिंग, कैलिस्थेनिक्स, फॉर्मल एक्टिविटी या प्लायोमेट्रिक्स। तो इसका जो राइट आंसर है वो प्लायोमेट्रिक्स है। ओके, क्योंकि प्लायोमेट्रिक एक्सरसाइजेज वो एक्सरसाइज आती हैं जो हम वार्म अप के बाद करते हैं। स्ट्रेचिंग, कैलिस्थेनिक्स तो करते ही हैं, फॉर्मल एक्टिविटीज़ कुछ होती हैं जो हम वार्म अप में कर देते हैं, लेकिन प्लायोमेट्रिक्स हम वार्म अप में नहीं करते। यहाँ देख लेते हैं सेवनटीन का जो मैच करना है हमको लिस्ट वन से लिस्ट सेकंड। तो रणजी ट्रॉफी जो होती है वो मैं बता दूँ आपको क्रिकेट से होती है और रिलेटेड होती है, और संतोष ट्रॉफी जो है आपकी ये फुटबॉल से होती है। तो यही इसमें शायद मैचिंग के लिए दिया होगा। हाँ बिल्कुल सही, यही मैचिंग के लिए दिया है। आपका विमंडल ये देखिए क्रिकेट और टेनिस हो गया, यहीं से आपको मिल जाएगा आंसर। फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि विंबलडन ओपन जो है वो टेनिस से रिलेटेड है और थॉमस कप जो है आपका बैडमिंटन से रिलेटेड है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा इसका वो हो जाएगा आपका D. Okay, D is the right answer. Next question देखते हैं।
Lowering down the intensity of workout training by performing stretch stretching exercise followed by relaxation exercise is called. तो क्या बोलते हैं इसको? लोअरिंग डाउन करने के लिए जो हम एक्सरसाइज करते हैं उसको और क्या बोलते हैं, ये वो कहना चाह रहा है। तो कूलिंग डाउन या लिमरिंग डाउन या वार्म अप डाउन या ऑल ऑफ द अबव, क्या बोलते हैं इसका? सो, इसका जो राइट आंसर है वो ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा। सब कुछ बोलते हैं इसको जब हम एक्सरसाइज जिसमें हम कूलिंग डाउन करते हैं। ओके, इधर बोल देख लेते हैं। Which of the following is not a part of strength training? Resistance training, weight training, isometric या इंक्लूसिव ट्रेनिंग। तो D is the right answer. सारे के सारे ट्रेनिंग हैं लेकिन ये कोई ट्रेनिंग नहीं है। एक्सक्लूसिव ट्रेनिंग ये स्ट्रेंथ ट्रेनिंग का पार्ट नहीं है। एक ट्रेनिंग तो है लेकिन कोई पार्ट नहीं है स्ट्रेंथ ट्रेनिंग का, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि who among the following introduce the isokinetic method of training for the development of strength. के स्ट्रेंथ डेवलप करने के लिए कौन सा जो आइसोकाइनेटिक मेथड है वो दिया था, वो किसने दिया था, ये पूछ रहा है वो। आइसोकाइनेटिक ये किसने दिया था? तो हमारा B P C, B P Coubertin या का जैकोबसन या प्लेटो या फिर जे जे पेरिन। तो राइट आंसर इसका बताइए आप। ओके, तो इसका जो राइट आंसर है वो जे जे पेरिन है, ठीक है, डी। यहाँ देख लेते हैं। Dash helps the body to remove lactic acid and recover from high intensities that may require during competition and also ensure the athlete continues to perform at a high intensity while recovering. तो इसमें पूछ रहा है कि अब लैक्टिक एसिड, लैक्टिक एसिड फॉर्मेशन हो चुका है, फिर भी आप ट्रेनिंग के लिए मजबूर, मतलब उसके बाद भी आपको ट्रेनिंग करनी है ताकि आपका जो, अ, वो है इंटेंसिटी है वो उसका बनी रहे। तो वो किसमें होती है, कौन सी ट्रेनिंग में होती है? तो ये देखिए मैं बता दूँ आपको, कंटिन्यूस, फर्टिलैक या फास्ट कंटिन्यूस ये नहीं हो सकती, क्योंकि ये क्या कहना चाह रहा है कि आप थक जाओ लेकिन फिर भी आप इतनी इंटेंसिटी कम नहीं करो। अब जाहिर सी बात है ह्यूमन टेंडेंसी ये कहती है कि अगर आप थक जाते हो तो अपने आप ऑटोमेटिकली कम हो जाते हो। जस्ट लाइक हम अगर कोई एक्सरसाइज करते हैं तो उसके रेपिटेशन मारेंगे पंद्रह सोलह सत्रह, तो सत्रह पे जाकर अपन जो उसकी इंटेंसिटी है, उसकी स्पीड है वो कम कर देंगे ऑटोमेटिकली, क्योंकि ये हमारी ह्यूमन टेंडेंसी है। हम, हम थक जाएँगे एक टाइम पे आके तो बॉडी जो है अपनी इंटेंसिटी कम कर देगी। लेकिन आइसोकाइनेटिक जो ट्रेनिंग होती है उसमें मशीन से फिक्स होती है इसकी इंटेंसिटी, आप चाहे लगाओ या नहीं लगाओ लेकिन उस वो तो अपना उतना ही रेजिस्टेंस डालेगी, उतना ही लोड आपके ऊपर डालेगी। तो ये आइसोकाइनेटिक में होता है कि आपको लैक्टिक एसिड फॉर्मेशन बनने के बाद भी आपको वो उतना ही इंटेंसिटी से आपको वर्कआउट कराती है। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Transition period in sports training aims at stabilizing of performance, super compensation, recovery या, अ, रिक्रिएशन। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, ठीक है, रिकवरी। क्योंकि ट्रांजिशनल पीरियड जो होता है स्पोर्ट्स ट्रेनिंग में वो स्टेबलाइजेशन तो नहीं हो सकता, क्योंकि स्टेबलाइज हम नहीं करते हैं परफॉर्मेंस को, वो हमारे प्रिपरेटरी फेज की बात आती है। सुपर कंपनसेशन वो कंपटीशन में होता है हमारा, ठीक है, परफॉर्मेंस को बिल्कुल हाई लेवल पर ले आते हैं। रिक्रिएशन तो करते हैं, लेकिन रिक्रिएशन का पर्पज़ क्या होता है, रिकवरी। तो D is the right answer हमारा हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे। During exercise more heat is produced, activities activating the thermoregulating system of our body, it causes secretion of large amount of sweat. ठीक है, हम जब एक्टिविटी करते हैं तो थर्मो रेगुलेटरी सिस्टम हमारा एक्टिवेट होता है और लार्ज अमाउंट में जो हमारा स्वेट है, जो पसीना है, वो निकलता है। तो वो किस चीज़ को लीड करता है, किस चीज़ को वो दर्शाता है? Reduction of blood volume, hydration due to severe exercise, flood acclimation और ऑल ऑफ the above. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा B, hydrate hydration due to severe exercise. Severe exercise करते हैं तभी तो हमारा पसीना निकलता है, अच्छा एक्सरसाइज हाइड्रेशन करता है बॉडी अपने आप को, तो यहाँ पर इसका भी आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर देख लेते हैं, sprinting requires an extreme degree of speed. तो स्पीड का हमें क्या करना है, एक फॉर्मेशन, एक, एक हमें वो पकड़ना है कि किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी हमारे स्पीड में, ठीक है। ये सारी चीज़ें दे रखी हैं इसमें, लेकिन हमें इसको थोड़ा सा सीक्वेंस में ला के और ठीक ठीक बताना है। तो देखिए स्पीड की ज़रूरत होती है स्प्रिंट में, स्किल की ज़रूरत होती है, स्किल ही नहीं होगी तो आप हाथ पैर टेढ़े मेढ़े भागेंगे। कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत होती है इसमें, मेटाबॉलिक पावर की ज़रूरत भी होती है। वैसे तो ये यही लग रहा है, फिर भी हम और चेक कर लेते हैं, बी को चेक कर लेते हैं। तो स्पीड, स्किल, फ्लेक्सिबिलिटी, देखिए फ्लेक्सिबिलिटी की ज़रूरत इतनी नहीं है, है लेकिन इतनी नहीं है, तो ये नहीं हो सकता। स्पीड, स्किल, फ्लेक्सिबिलिटी, यहाँ ये फ्लेक्सिबिलिटी आ गया। एंडोरेंस, एजिलिटी, फ्लेक्सिबिलिटी, एजिलिटी तो उसमें चाहिए होती है जिसमें डायरेक्शन आपका चेंज हो, तो ये भी नहीं होगा। तो ये डी भी नहीं, सी भी नहीं और बी भी नहीं, तो आपका ए जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। ओके, तो थर्टी का देखते हैं हम। फिजिकल, केमिकल, बायोलॉजिकल और mechanical agents capable to causing harm to the environment are known as. जो फिजिकल, बायोलॉजिकल, केमिकल होते हैं, एजेंट होते हैं, वो हार्म पहुंचाते हैं एनवायरनमेंट को, तो उसको क्या कहा जाता है? Environmental hazard, environmental stimulants, environmental agents, environmental या इंक्लूसिव। तो क्या कहेंगे इसको? देखिए कोई भी चीज़ अगर हमारे नुकसानदेह होती है तो उसको हैजार्ड बोलते हैं, तो एनवायरमेंटल हैजार्ड इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ देख लेते हैं, which principle of sports training refers to general motor skills and fitness development. तो principle of overload, principle of individual, principle of predation या प्रिंसिपल ऑफ सेसिटी। तो ये कह रहा है कि हमारे मोटर, जनरल मोटर स्किल्स और फिटनेस को डेवलप करने में कौन से प्रिंसिपल का हाथ है।
तो नॉर्मली ये पीरियडाइजेशन में होता है, ठीक है, प्रिंसिपल ऑफ पीरियडाइजेशन। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम क्या है। The outside movement away from the mid line of the body like lifting the arm sideways is known as. तो हम जो है राइट बॉडी के बाहर की मूवमेंट जो मिड लाइन से दूर की तरफ जाते हैं, लाइक जिसमें हम अपने हाथ को बाहर की तरफ ले जाते हैं, ठीक है, ऊपर की तरफ लिफ्ट करते हैं, तो वो क्या कहलाया था, कौन सा मूवमेंट है, एडक्शन, एबडक्शन, इन्वर्जन या रिट्रैक्शन। तो देखिए बता दूं मैं आपको, ये एक मनुष्य है तो यहाँ एक मिड लाइन है उसकी, ठीक है, ये एज इसकी जो यहाँ मिड लाइन है, जो स्पाइनल कॉर्ड है वहाँ से वो गुजरती है। अब यहाँ से वो अपना हाथ, ये जो हाथ है इसका, यहाँ से वो ऊपर लेके जाएगा, ठीक है, यहाँ लेके जाएगा मतलब, ठीक है, तो ये जो है मिड लाइन से दूर की तरफ ले आ रहा है, तो इसको बोलते हैं एबडक्शन, ठीक है। और अगर पास ला ला रहा होता, वापस यहाँ ला रहा होता, तो ये ऐड कर रहा है मिड लाइन में, तो इसको बोलते हैं एडक्शन। तो यहाँ पर क्या है, इसका जो आंसर है वो एबडक्शन हो जाएगा, क्योंकि साइड वे से वो लिफ्ट कर रहा है और दूर ले आ रहा है, तो ठीक है, away away from the body मतलब दूर की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is not a form of energy with relevant to exercise physiology. तो फिजियोलॉजी एक्सरसाइज करते समय हम कौन सी जो है वो फॉर्म नहीं है एनर्जी की, आपके chemical energy, mechanical energy, electronical energy या रेडिएंट एनर्जी। तो देखिए सारी एनर्जी इसमें होती हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉनिकल एनर्जी जो होती है वो हमारी सिर्फ और सिर्फ वायर में होती है, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी वो हमारी फिजिकल करते हुए नहीं आती, ठीक है, तो ये नहीं होगा इसका। आ, ये क्या कह रहा है, लिस्ट वन से लिस्ट सेकंड को मैच करना है, तो देखते हैं क्या कह रहा है इसमें। Net height, net height of volleyball women, तो वुमेन का हमको नेट हाइट बताना है, तो नेट का बता दूं मैं two point, two point four three इसका जो है वो आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है, जो वुमेन की हमारी नेट की हाइट है, ठीक है, तो इसका जो ए है इसका वन हो जाएगा, ठीक है। Height of the ring of the basketball, तो हाइट जो है रिंग की वो हमारी होती है three point zero five. Height of antenna in volleyball, तो वॉलीबॉल की जो हाइट है वो होती है हमारी एंटीना की वन पॉइंट एट ज़ीरो। फिर डी बोल रहा है net height of volleyball women, तो वॉलीबॉल वुमेन तो यहाँ ऊपर भी था या नीचे भी है, तो इसका मतलब ये क्वेश्चन ही गलत हो गया। इस क्वेश्चन के सबको फुल मार्क्स मिले होंगे, ठीक है, एक एक सबको मिले होंगे, लेकिन अगर यहाँ पर कायदे में मैन होना चाहिए था, ठीक है, अगर यहाँ पर मैन था, अगर यहाँ पर मैन होता तो मैन की जो हाइट होती है, जो रिंग है, जो सॉरी जो नेट है उसकी हाइट होती है टू पॉइंट आपकी फोर थ्री, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
लिगामेंट कनेक्ट्स, जो लिगामेंट है वो किस चीज़ को किससे कनेक्ट करता है, तो बोन टू बोन या bone to muscle, bone to cartilage या बोन टू टेंडन। तो मैं बता दूँ आपको, लिगामेंट हमारे सिर्फ बोन टू बोन ही कनेक्ट करते हैं, मतलब एक एक हड्डी से दूसरी हड्डी को जोड़ने का काम लिगामेंट आपका करता है, ठीक है। यहाँ देख लेते हैं the amount of blood flowing from the heart over a given period of time is known as, एक अमाउंट ऑफ ब्लड जो फ्लो हो रहा है गिवन टाइम के लिए, ठीक है, उसको कहेंगे stroke volume, heart rate, blood pressure या फिर कार्डियक आउटपुट। तो इसका सीधा सा आंसर है cardiac output is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम क्या कह रहा है। The Indian Olympic Association is affiliated to, जो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन वो किससे एफिलिएटेड है? Indian Olympic Council, Indian Olympic Association, Indian Olympic Committee. देखिए सी है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, क्योंकि यही है आईओसी जो इंटरनेशनल लेवल पर काम करती है, उसी से कनेक्ट है हमारी इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन, मतलब आईओए। बाकी ये काउंसिल, इंटरनेशनल ओलंपिक काउंसिल या फिर आपका एसोसिएशन या फिर आपका फेडरेशन, ये कोई चीज़ नहीं है, मतलब कोई है ही नहीं, कुछ नहीं है। यहाँ पे देख लेते हैं the amount of air that enters and leaves the lungs in the minute is, तो जो अमाउंट एयर है वो आती है लंग्स में और छोड़ देती है, चली जाती है, ठीक है, एक मिनट में, उसको क्या कहा जाता है? इंटरनल रेस्पिरेशन या पल्मोनरी वेंटिलेशन या फिर ब्लड प्रेशर या फिर ऑक्सीजन डेप्ट। तो इसको कहा जाता है आपका pulmonary ventilation. B is the right answer. Okay, the first Asian Games was held in, तो फर्स्ट जो एशियन गेम्स है वो कहाँ होता है? देखिए इसका सीधा सा बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, उन्नीस सौ इक्यावन में न्यू दिल्ली में हुआ था ये, ठीक है। तो A is the right answer. इधर देख लेते हैं the amount of air that enters, ये तो हो गया। The amount of oxygen consumed under maximal aerobic metabolism is called as V O two max, respiratory quotient, second wind या फिर ऑक्सीजन डेप्ट। तो क्या बोलेंगे इसको? तो वी ओ टू मैक्स आपका हो जाएगा जब हम ऑक्सीजन कंज्यूम करते हैं मैक्सिमम एरोबिक मेटाबॉलिज्म में, मतलब बहुत ज़्यादा देर बाद जब हम हमारी एग्जॉस्ट हो जाते हैं, हम धीरे धीरे से सांस लेते हैं, बहुत थर्टी फोर्टी मिनट हो जाता है हमको वर्कआउट करते समय, तो उस चीज़ में हमारा वी ओ टू मैक्स काम करता है, ठीक है। उस पर्टिकुलर चीज़ को वी ओ टू मैक्स बोलेंगे हम, एक मिनट में ली और ली जाने वाली ऑक्सीजन। ओके, यहाँ पर पूछ रहा है कि in decathlon the sequence of event for the second day, second day के लिए जो डेकेथलॉन का सीक्वेंस है वो क्या होता है? तो मैं बता दूँ आपको, हंड्रेड मीटर सबसे पहले होता है, फिफ्टीन हंड्रेड सबसे बाद में होता है। ये सेकेंड डे का बिल्कुल सिंपल सा का लॉजिक है, क्योंकि फिफ्टीन मीटर अगर किसी ने कर लिया पहले तो वो और सारे इवेंट कर ही नहीं पाएगा, इसलिए फिफ्टीन मीटर को सबसे पहले रखा गया है, ठीक है।
फिफ्टीन सॉरी सबसे बाद में रखा गया था कि उसके बाद में कोई किस किसी चीज़ कराने की ज़रूरत ही नहीं पड़े। और वन टेन इसलिए रखा गया है क्योंकि सबसे ज़्यादा एक्सप्लोजिव पावर की ज़रूरत उसी में पड़ती है। लेकिन हमारे दो ऑप्शन ऐसे हैं ए एंड बी, जिसमें वन टेन और फिफ्टीन हंड्रेड लास्ट में है, ठीक है। तो ये मैच खा रखा है एक्चुअली। एक और देख लेते हैं, इसमें डी भी है एक, तो डी यहाँ पे है लेकिन डी में शॉर्ट पट पहले आ गया, तो ये भी गलत हो जाएगा। हमें ए और बी से ही चुनना है, ठीक है। तो ए एंड बी में बी देख लेते हैं, बी लॉन्ग जंप बोल रहा है, उसके बाद शॉर्ट पट बोल रहा है। देखिए सबसे बड़ी बात यही है कि लॉन्ग जंप और शॉर्ट पट वो पहले दिन होता है, इसलिए डिस ये जो है बी भी रॉन्ग हो जाएगा। तो A is the right answer, क्योंकि डिस्कस और पोल वॉल्ट और ये जेवलिन थ्रो यहाँ पर सेकंड डे में होता है, ठीक है। A is the right answer. यहाँ पर और चीज़ें देखते हैं। Which, uh, which of the following aspect are required create a healthy work place environment. Okay, healthy work place environment कौन क्रिएट करता है? Work place culture, physical environment, occupational hazard, occupational health and safety, the health and life lifestyle practice या ऑल ऑफ the above. तो आपको इसका आंसर देना है, बेसिकली इसका आंसर ऑल ऑफ the above हो जाएगा, ठीक है। मैच ऑफ लिस्ट से लिस्ट वन से लिस्ट सेकंड को मैच करना है, ठीक है भाई। साइको एनालिटिक, ट्रेट थ्योरी, अच्छा ये सारी की सारी थ्योरी हैं, तो आपको यहाँ देखना है किसका किससे रिलेशन है, ठीक है। तो, तो यहाँ पर जो है साइको एनालिटिक जो है वो बेसिकली इंडिकेट करता है हमारा इनर कॉन्फ्लिक्ट्स एंड स्ट्रगल को, ठीक है। तो ये जो ए है उसका जो हो जाएगा वो अपना फोर्थ हो जाएगा। और ट्रेट थ्योरी क्या होती है? ट्रेट थ्योरी हमारा what makes a personality and their relation, तो ये ट्रैक ट्रेट थ्योरी हो, हो जाएगा, ठीक है। ए बी का फर्स्ट। बायोलॉजिकल पर्सपेक्टिव हमारे क्या आ जाएंगे, सब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव एडवांटेज, अच्छा ये हो जाएगा, ठीक है। सी का हमारा पहला हो जाएगा, सॉरी दूसरा, दूसरा advantage in genetic research and development, तो डेवलपमेंट की बात जहाँ आती है वहाँ पर बायोलॉजिकल हो जाएगा। ह्यूमनिस्टिक व्यू क्या हो जाएगा, सब्जेक्टिव एक्सपेरिमेंटल पर्सनल व्यू, तो ये इसका तीसरा हो जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग अगर देखें तो हमारा दूसरा B is the right answer, okay, B is the right answer. Next question देखते हैं, highest organisation body to control cricket at world level. तो वर्ल्ड लेवल पर जो क्रिकेट को कंट्रोल करती है वो कौन सी हमारी बॉडी है? वो हमारा आईसीसी है, क्योंकि बीसीसीआई हमारा इंडिया में है और आईसीसी वर्ल्ड लेवल पे है, बाकी ये कुछ नहीं है। यहाँ से नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, which of the following sport is played at Asian Games but not at the Olympics. Asian game खेला गया है लेकिन ओलंपिक में नहीं खेला गया है, कौन सा गेम ऐसा है? मैराथन, रेसलिंग या कबड्डी या फिर कयाकिंग।
तो मैं आपको बता दूँ एशियन गेम्स में कबड्डी हो चुका है, लेकिन ओलंपिक अभी तक नहीं हुआ है और आने वाले टोक्यो ओलंपिक में ये होने वाला है, ठीक है, पहली बार, याद रखना। अच्छा क्वेश्चन है, मोस्ट इम्पोर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Aggression is a part of man's instinctive behaviour and acceptable is. तो ये कह रहा है एग्रेशन जो होता है हमारा गुस्सा, तो मेंस के इंस्टिंक्टिव बिहेवियर होता है, मतलब अंदर का बिहेवियर है, लेकिन एक्सेप्टेबल किसके लिए है? Socially, social behaviour, personal behaviour, holistic या फिर नेचुरल। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ए हो जाएगा। अब कुछ लोग बोलेंगे इसमें सर हमारा एग्रेशन तो पर्सनल होता है, तो भैया आप क्वेश्चन को जाइए, क्वेश्चन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन बोल रहा है कि इंस्टिंक्टिव बिहेवियर तो होता है, लेकिन एक्सेप्टेबल किसके लिए है? एक्सेप्टेबल तो ये सोशली एक्टेबल एक्सेप्टेबल है। अगर मैं किसी को गुस्सा करूँगा तो भाई झेलेगा कौन? दूसरे तो झेलेंगे उसको, समाज सोसाइटी तो झेलेगा। तो ये बोल रहा है वो, ठीक है, तो A is the right answer. फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि which of the below mega sports competition were not organise in India. तो इंडिया में कौन सा जो स्पोर्ट्स कंपटीशन अभी तक ऑर्गेनाइज नहीं हुआ है? तो एशियन गेम्स या कॉमनवेल्थ, वर्ल्ड कप क्रिकेट या टेनिस वर्ल्ड कप। तो ये हमारे सारे हो चुके हैं तीनों, लेकिन टेनिस का जो वर्ल्ड कप है वो अभी तक नहीं हुआ हमारे इंडिया में। तो D is the right answer. यहाँ पर लिस्ट को मैच करना है, लिस्ट ए को लिस्ट बी से, तो इसका जो हो जाएगा सोशल स्टीम, एस्थेटिक्स या कॉग्निशन। ओके, तो यहाँ पर जो बोल रहा है सोशल स्टीम, एस्थेटिक्स और कॉग्निशन, इसको सारे ऑप्शन हमको मिलाना है। तो सोशल जो होता है द नीड ऑफ सोशल, ये भी नहीं होगा, नीड ऑफ रेस्पेक्ट नहीं होगा। नीचे देख लेते हैं the need of belong to connected to other people, तो ये होगा इसका, इसका जो हमारा ए है उसका थ्री हो जाएगा। सोशल एस्टीम, जो एस्टीम है उसका क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा हमारा ओके, तो सोशल जो एस्टीम है इसका हो जाएगा हमारा need of respect to others, okay, B हो जाएगा इसका। तो दो से दिल रहा है क्या, पहले का तीसरा और दूसरे का दूसरा, तो यही है इसका, ठीक है, सी सी मिल गया, ठीक है। यहाँ पर हम देख लेते हैं और क्वेश्चंस को। Anxiety has dash implication in sports. Anxiety जो होती है वो किस चीज़ के लिए इम्प्लीकेशन में होती है, साइकोलॉजिकल या फिजियोलॉजिकल या बोथ ए एंड बी।
तो इसका जो राइट आंसर है वो फिजियोलॉजिकल हो जाएगा। कुछ लोग बोलेंगे कि एनजाइटी तो भैया हमारा साइकोलॉजिकल होता है, लेकिन आप, मैं फिर से बोल रहा हूँ कि आप क्वेश्चन को आराम से, इत्मीनान से अच्छे से पढ़िए। इम्प्लीकेशन किस चीज़ में होता है? हमारा साइकोलॉजिकल गुस्सा तो आता है, लेकिन इम्प्लीमेंट होता है उसका फिजियोलॉजिकली, उसका जो वो होता है हमारा असर दिखता है उसका, फिजियोलॉजिकल दिखता है उसका, ठीक है। हमारी परफॉर्मेंस ख़राब हो जाएगी, हम कुछ और कर बैठेंगे, पता चला हमारे, हमने गोल फुटबॉल में गोल मारने गए थे दूसरे के, लेकिन अपने में ही गोल मार लिया हमने, ठीक है, ऐसा होता है। फिफ्टी फाइव का क्या क्या है? The suggested lines of the borrowing borrowings and rich man's reach should exceed as grasp और what is behaviour given for describe as. तो ये जो लाइन पूछ रहा है कि किस चीज़ को डिस्क्राइब करता है, तो ये जो लाइन है ये हमारा फिजिकल एजुकेशन को एम को डिसाइड कर रहा है, ठीक है, डिस्क्राइब कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एनजाइटी है ये तो हो गया। The physiology of physical education is related to realism, pragmatism, humanism या अडलिज्म। तो प्रैग्मेटिज्म जो है हमारा सबसे ज़्यादा आया है फिलोसफी, ठीक है, फिजिकल एजुकेशन का। यहाँ से हम बोलते हैं inverted U theory describe the other observe relationship between. तो you theory किसने कहाँ पर रिलेशन, किस चीज़ का रिलेशन बताती है? अरोजल का, फिजिकल का, सोशल, फिजिकल सोशल का, मेंटल का, या फिर आपका एटीट्यूड एंड इम्प्लीकेशन का। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका अरोजल एंड परफॉर्मेंस का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Dash occurs when the top layer of skin is scraped away and blood of skin is, अच्छा, तो ये बोल रहा है कि आपकी स्किन है वो स्क्रैप हो चुकी है और ब्लड एक्सपोज हो चुका है, ब्लड आ चुका है, तो उसको क्या बोलेंगे? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा हमारा सी, ठीक है, लेक्रेशन बोलेंगे इसको। यहाँ देखते हैं क्या बोल रहा है। According to J B Nash which of the following is not an objective of physical education. तो कौन सा ऑब्जेक्टिव आपका नहीं है? इमोशनल, ऑर्गेनिक, न्यूरोमस्कुलर डेवलपमेंट या करिकुलम डेवलपमेंट। तो इसका जो राइट आंसर है आपका डी आपका हो जाएगा। करिकुलम डेवलपमेंट इसका कोई एम नहीं है, कोई भी ऑब्जेक्टिव नहीं है जे बी नैश के द्वारा, जे बी साहब ने ऐसा बोला था, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The joint which loses its horizontal original place slips and its natural place. तो ये is a very basic question जो कहता है कि जॉइंट एक जगह से हटकर दूसरी जगह से पहुंच गया है तो उसको क्या बोलते हैं? जाहिर सी बात है उसको डिसलोकेशन बोलते हैं, ठीक है। Which of the following is activities are not defined under the scope of physical education. तो फिजिकल एजुकेशन के अंदर कौन सी एक्टिविटी नहीं होती है? इंट्रा मोरल या एक्स्ट्रा मोरल या फिर सर्विस प्रोग्राम या फिर कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम। तो कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम इसमें नहीं होते। D is the right answer.
फिफ्टी नाइन, फिफ्टी फोर क्या कहता है देख लेते हैं, इसका ऑप्शन हमें ऊपर मिलेंगे। Physical education has derived in its principle as combination of, physical education है वो लिया गया है किस चीज़ के कॉम्बिनेशन से, ठीक है। तो इसके जो ऑप्शन है ऊपर मिलेंगे, आर्ट एंड साइंस या फिर आर्ट एंड स्पोर्ट्स या फिर आर्ट एंड मैनेजमेंट या फिर फिजिकल एजुकेशन एक्सेस। तो कोई काफ़ी सारे लोग यहाँ पे आर्ट एंड स्पोर्ट्स लगाएंगे, लेकिन इसका जो राइट आंसर है वो है आपका आर्ट एंड साइंस, ठीक है। मीनिंग निकलता है। यहाँ पे हम फिफ्टी नाइन देख लेते हैं। Dash is occurs from the particularly when the ligament and muscle are pulled. तो लिगामेंट अगर मसल पुल होती है तो क्या कहेंगे इसको, तो इसको कहेंगे मसल स्ट्रेन। कोई स्ट्रेन इस वर्कआउट कर लिया हमने, ठीक है, और उसके बाद क्या होता है, मसल हमारी अचानक से पुल हो गई, स्ट्रेन हो गई है, तो वो मसल टीयर नहीं होगा, मसल स्ट्रेन होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Violent over stretching of ligament in a joint resulting pain, tenderness and swelling bursing is joint is called as. तो जॉइंट में आपके पेन आ गया है, वो आ गया, टेंडर आ गया और आपका जो है लिगामेंट स्ट्रेच हो गया, तो इसको क्या बोलेंगे भाई, इसको स्प्रेन बोलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ देख लेते हैं, यहाँ क्या कह रहा है, dash is exercise control the rate of muscle shortening. तो मसल शॉर्टनिंग का जो रेट है वो किस चीज़ से होता है कंट्रोल। तो मैंने बताया था आपको कंट्रोलिंग जो है मसल की शॉर्टनिंग और एक्सटेंड की वो केवल केवल आइसोकाइनेटिक मतलब मशीन द्वारा हो सकती है, बाकी जंपिंग एरोबिक ये नहीं होगी। तो D is the right answer. यहाँ पे देख लेते हैं, the training that aims to develop dynamic strength is known as continuous training, interval training, circuit training या फिर प्लायोमेट्रिक। जो डायनेमिक स्ट्रेंथ डेवलप की जाती है वो कौन से मेथड से की जाती है, तो जो इसका राइट आंसर है वो प्लायोमेट्रिक है, ठीक है। यहाँ पे देख लेते हैं, which of the following trainings aims to increase V O two max capacity. तो A slow continuous running training, B है आपका कंटिन्यूस रनिंग, सी है आपका जॉगिंग और डी है आपका रेसिस्टेंस ट्रेनिंग। तो इसमें जो राइट आंसर होगा तो ये वी ओ टू मैक्स सब बोल रहा है कि सबसे ज़्यादा एम्स किसके लिए डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है। तो कंटिन्यूस ट्रेनिंग जब हम करेंगे तो उससे इसको वी ओ टू मैक्स को फ़ायदा पहुंचेगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर कंटिन्यूस ट्रेनिंग हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, adaptation to load at high altitude. तो हाई एल्टीट्यूड मतलब पहाड़ों पे जो हम ट्रेनिंग करते हैं तो वहाँ पर जो एडेप्टेशन लोड है वो क्या कहलाया जाता है, ठीक है, उसको कहते हैं थर्मो रेगुलेशन कहते हैं या सुपर कंपनसेशन कहते हैं, एक्लेमेटाइजेशन कहते हैं या फिर क्लाइमेटाइजेशन कहते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो acclimatization, C is the right answer. Okay, next question देखते हैं क्या कह रहे हैं। तो which of the following is not a principle sports training? Economy of movement, progression of load, cyclicity of training या फिर कंटिन्यूटी। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका इकोनॉमी ऑफ द मूवमेंट, कोई प्रिंसिपल नहीं है। यहाँ पर देख लेते हैं क्या कह रहा है। Dash ensure the movement, dash ensure the movement improvement by the challenging changes of resistance training and movement and complexity and others. Overload या फिर स्पीड या फिर आइसोमेट्रिक या फिर आइसोमेट्रिक ट्रेनिंग। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर? A is the right answer, overload. ठीक है, ओवरलोड चैलेंजेस से ही आप कॉम्प्लेक्सिटी, ये मूवमेंट की कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ा देना, ठीक है, वही ओवरलोड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The dash system has a much higher capacity for storing energy during exercise. तो जो एक्सरसाइज स्टोर करने की कैपेसिटी सबसे ज़्यादा किसमें होती है ड्यूरिंग एक्सरसाइज, ठीक है, एक्सरसाइज करते वक्त। तो जो हमारा ग्लूकोज एनर्जी को इंस्टॉल करने की ताकत सबसे ज़्यादा आपके ग्लाइकोलिटिक में होती है, फॉस्फेजिन या एटीपी एडीपी में नहीं होती इतनी। Which of the following duration are suitable for mesocycle? तो आपको वीकली साइकिल कहा जाता है मेसोसाइकिल को। तो वीक इसमें भी हैं और वीक इसमें भी हैं। वीक तो एक्चुअली सब में ही है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा वीक है, तो इतने सारे वीक बनकर एक महीना नहीं बना देंगे, मंथ नहीं बना देंगे। तो वीकली साइकिल सिर्फ और सिर्फ बी में आ रहा है, थ्री टू सिक्स वीक, ठीक है। यहाँ पे सिक्सटी फोर कह रहा है which of the following is not an example of circuit training for legs. तो स्क्वाट भी लेग की है, स्टेप अप भी लेग के हैं, स्ट्राइट जंप भी लेग की है, लेकिन पुलअप्स आपके लेग के नहीं है। तो आपका D is the right answer. यहाँ पर क्या कह रहा है, dash reflects the ability of the bodies to circulatory and respiratory system to supply fuel during sustained physical activity. Cardio respiratory system या फिर सर्कुलेटरी एंडोरेंस या फिर मस्कुलर एंडोरेंस या स्ट्रेंथ एंडोरेंस। तो आपका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका cardio respiratory endurance. Next question देख लेते हैं। Mention the correct sequence to treat sports injuries. Sports injury treat करने के लिए सही सीक्वेंस क्या होगा? तो राइस एक मेथड है यहाँ पर, उसी का दे रखा है। तो राइस आर आई सी ई, तो राइस से आप लगा सकते हैं आर फॉर रेस्ट, ठीक है, आर फॉर रेस्ट। तो रेस्ट आपका बी में भी है, रेस्ट आपका डी में भी है। आई देख लेते हैं, आई से होता है आइस, तो आइस आपका बी में भी है और आपका डी में भी है। फिर आपका था सी कंपेरिजन, तो कंपेरिजन आपका खाली बी में है, तो B is the right answer. और ई का तो है ही आपका एलिवेशन, ठीक है। सेवेंटी सेवन क्या है, friction between the bone and tendon leading to inflammation is known as. तो बोन के बीच में जो इन्फ्लामेशन होता है वो क्या कहलाया जाता है?
तो बोन के बीच में जो फ्रिक्शन होकर, मतलब आपस में घर्षण करके जो इन्फ्लामेशन होता है उसको क्या कहते हैं? टेंडनाइटिस या आपका शिन स्प्लिंट या फिर टेनिस एल्बो या फिर एक्यूट टेंडन इंजरी। तो इसको कहेंगे आपको टेंडनाइटिस, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं which of the follow is precautionary preventive measure to avoid sports injury, motivation, timely treatment, proper technique या स्ट्रेंथ। तो इसको कहेंगे अपन स्पोर्ट्स इंजरी को अवॉइड करने के लिए अपन किस चीज़ का यूज़ कर को यहाँ पर करेंगे। तो मोटिवेशन तो इस बढ़ाने के लिए काम आता है, टाइमली ट्रीटमेंट ये भी उसके बाद आता है, इंजरी के बाद ट्रीटमेंट लेते हैं, लेकिन इंजरी से पहले अपन प्रॉपर टेक्निक किसको यूज़ करेंगे ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो C is the right answer. आगे देखते हैं, dash results from the misalignment of knee cap in the groove, groove. ठीक है, नी का जो अलाइनमेंट है वो टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है किस चीज़ में, जंपर्स ग्रूव में या रनर्स नी में, नॉक नी में या काइफोसिस में। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका रनर्स नी में। आपका जो नी कैप है वो इधर उधर हो जाता है, जिसको आपकी कटोरी भी बोलते हैं नी की। Symptoms of heart injuries are confusion, dizziness, के chills on the chest, all of the above. तो ऑल ऑफ the above इसमें आपका हो जाएगा। हार्ट इंजरीज को ये सब चीज़ें होने लगती हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। On the on field cardiopulmonary resuscitation, मतलब C P R, C R R गलत लिखा है, सी पी आर होता है ये, ठीक है। फर्स्ट एंड गिवन, ठीक है, फर्स्ट एड में ये गिवन ट्रीट कराया जाता है, किसको दिया जाता है, कैसे दिया जाता है? तो हाई ब्लड प्रेशर वाले को दिया जाता है? नहीं। हीट बर्न्स को दिया जाता है? नहीं। डिहाइड्रेशन वाले को दिया जाता है? नहीं। जिसको सिर्फ और सिर्फ कार्डियक अरेस्ट आ गया है, मतलब हार्ट अचानक से रुक गया है, उसको यही दिया जाता है C P R. Losing too much fluid can lead to heat exhaustion and heat stroke and is known as, जो हमारा बहुत ज़्यादा फ्लूइड हमारा हो गया है हीट एग्जॉशन के कारण, फ्लूइड शरीर से बाहर निकल गया है, तो उसको क्या कहेंगे? तो वो उसको बोलेंगे dehydration. Okay, next question is physical activity generally is indicative of any bodily movement produced by skeletal muscle that requires muscular endurance, energy expenditure, range of motion या स्ट्रेंथ एंड्योरेंस। जो बॉडीली मूवमेंट प्रोड्यूस करती हैं स्केलेटल मूवमेंट्स को क्या कहते हैं?
तो इसको बोलेंगे आपका एनर्जी एक्सपेंडिचर। ओके, यहाँ पर देखते हैं the rotator cuff is a group of dash muscle and their tendons that combined to form a cuff around head to the humerus. तो हेड ऑफ टू ह्यूमरस से रोटेटर कफ एक बनता है, ठीक है। एक इंजरी जो टेंडन होती है, टेंडन इंजरी है जो हमारे शोल्डर में होती है, तो वहाँ पर कितनी बोन्स का जॉइंट होता है ये बोल रहा है। तो फोर जॉइंट का पर बोन, फोर बोन का आपका जॉइंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है देख लेते हैं। Which of the following does not fall under the benefit of physical fitness. तो फिजिकल फिटनेस में क्या नहीं आता है? Sense of wellbeing, improved appearance, enhance social life या क्वांटिटेटिव लाइफ। तो D is the right answer. Hot red spots और raised area of skin filled with clear और ब्लडी फ्लूइड एरिया, मतलब एक गर्म एरिया स्किन का और वो ब्लड से फ्लो हो गया, मतलब ब्लड से भर गया, तो उसको क्या कहेंगे? ब्लिस्टर्स, ब्लिस्टर्स कहेंगे या फिर कुछ और कहेंगे। यहाँ पर अदर ऑप्शन ऊपर चले गए हैं, तो मैं आपको बता दूँ कि ये ब्लिस्टर ही इसको कहा जाता है, ठीक है, जहाँ पर छोटे-छोटे दाने हो जाते हैं ब्लड के। ये देख लेते हैं क्या कह रहा है। Dash can increase muscle mass, improve physical strength. तो जो आपका eccentric training, eccentric training, concentric training या फिर इंक्लूसिव ट्रेनिंग, तो इसेंट्रिक ट्रेनिंग जो होता है वो आपका मसल मास इंप्रूव करने में हेल्प करता है। तो B is the right answer, ठीक है। Dash is one of the most important morphological feature for characterizing human organization. Diet, age, body position या पर्सनैलिटी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा C, body composition. Which of the following is a motor related physical fitness component. तो मोटर रिलेटेड कंपोनेंट्स आपका होता है कौन सा होता है? तो कोऑर्डिनेशन इसमें मोटर रिलेटेड कंपोनेंट्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम, मैच करना है आपको 84 का, ठीक है, ये लिस्ट ए से लिस्ट बी को। तो फ्लेक्सिबिलिटी होती है हमारी, flexibility reach sit and reach test से होती है। स्पीड होती है हमारी 50 मीटर डैश से, ठीक है। मस्कुलर एंडोरेंस हमारा जो होता है वो हमारा पुलअप पुशअप्स हो जाएगा, और एजिलिटी हमारी शटल रन से होता है। तो ये मेजरिंग टेस्ट हैं जिससे ये क्या-क्या मेजर होता है, तो इसी से आप उसको निकाल दीजिएगा option. The intrinsic factor that may cause injury to the athlete body are muscle imbalance, poor preparation, poor technique या all of the above. So the right answer is D, all of the above, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? नाइन का a communicable disease that is spread from one person to another, तो एक पर्सन से दूसरे पर्सन को जो स्प्रेड होती है उसको बोलते हैं contact with blood, bodily, breathing, airborne या being within bitten by the egg insect या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ऑल ऑफ द अबव, क्योंकि सभी से कॉन्टैक्ट आने में या इंसेक्ट के काटने से सबसे जो है ये डिसीज़ फैलती है कम्युनिकेबल। ठीक है, ये वाला शायद रह गया। The intrinsic factor that may cause injury to athlete body are muscle imbalance. ठीक है, कोई इंट्रिंसिक फैक्टर जो हमारा एथलीट बॉडी को इंजरी पहुंचा सकता है उसको बोल देंगे muscle imbalance, poor preparation, poor technique. तो ये पुअर प्रिपरेशन या पुअर इम्बैलेंस तो बाद में आएगा, पुअर टेक्निक सबसे ज़्यादा पहले है, तो C is the right answer. Okay, यहाँ पर 90 देख लें क्या कह रहा है, which of the following is not a communicable disease. तो कम्युनिकेबल डिसीज आपकी मलेरिया, वेरिकोस वेन्स और कॉलरिया, एच आई वी। तो एच आई वी, कॉलरिया और मलेरिया कम्युनिकेबल हैं, लेकिन वेरिकोस वेन्स आपके नहीं हैं। वेरिकोस वेन्स आपके हो जाते हैं आपके स्ट्रेंथ ट्रेनिंग या उससे ज़्यादा ट्रेनिंग करने से, स्ट्रेनियस वर्कआउट करने से आपके हो जाते हैं। Cardiovascular fitness is necessary in the development of good heart muscle, strengthening of muscle, proper functioning of muscle या ऑल ऑफ द अबव। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा D, all of the above. The full form of H I V, H I V की जो फुल फॉर्म है वो है हमारी human immuno deficiency syndrome virus. Okay, termination of all, यहाँ पर देख लें 86 क्या होता है, through which of the following obesity can not assessed. तो ओबेसिटी हमारी नहीं होती किस कारण, किससे मेजर नहीं हो सकती है, तो बॉडी मास इंडेक्स से होती है, पोंडर इंडेक्स से होती है, बायो इम्पीडेंस असेसमेंट से भी होती है, ओबीस मीटर से नहीं होती है। तो D is the right answer. 92 क्या कहता है, termination of all transmission of the infection by extermination of the infection agent is known as, तो इसको बोलेंगे अपन इरेडिकेशन। ठीक है, C is the right answer. Next question क्या कह रहा है 93, which of the following are not a symptoms और साइन ऑफ एच आई वी। तो एच आई के साइन और सिम्टम्स कौन से नहीं है, तो यहाँ पर स्वोलन लिम्फ नोड्स या वेट लॉस या स्पॉन्डिलाइटिस या फिर फटीग। तो स्पॉन्डिलाइटिस का सिम्टम्स नहीं होता, C is the right answer. यहाँ पे देखते हैं calisthenics can improve endurance, muscle endurance, cardiovascular या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो जो कैलिस्थेनिक्स है वो हमारा सब कुछ इंप्रूव करता है, ऑल ऑफ द अबव इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्या कह रहा है 94, uh, hepatitis B is the contagious disease that results in, hepatitis B एक कॉन्टेजियस डिसीज है जो रिजल्ट करता है, क्या करता है, आपका लीवर इन्फेक्शन, एचआईवी या फिर एयरबोर्न वायरस या मलेरिया। तो लीवर इन्फेक्शन ये करता है। हंड्रेड देखते हैं, which of the fitness principle struggles regulatory and consistency of physical fitness activity and importance of determines both fitness maintenance and country continuity and improvement. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा द प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी में ये होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, symptoms of acute hepatitis B virus infection is, तो जॉन्डिस, नोसा या डायरिया या all of the above. Hepatitis B का जो सिम्टम्स होता है वो होता है हमारा ऑल ऑफ द अबव, सब सारे सिम्टम्स हैं, ठीक है। 96, which of the following is considered as a life long infection. तो लाइफ लॉन्ग इन्फेक्शन आपका एक ही है, वो है हमारा हेपेटाइटिस सी, ठीक है। Tuberculosis is a communicable disease that is caused by cholera. तो जो अटैक, बैक्टीरिया अटैक कहाँ अटैक करता है, जो टीबी है हमारा लंग्स में अटैक करता है, ठीक है। A is the right answer. Tuberculosis is not spread by, not spread by the following ways. तो ट्यूबरकुलोसिस कौन से वेज से स्प्रेड नहीं होता है, तो touching bed lines, toilet seats, ठीक है, शेकिंग फ्रूट और ड्रिंक या ऑल ऑफ द अबव, तो किस नहीं होता ये पूछ रहा है। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका हो जाएगा डी, ऑल ऑफ द अबव का नहीं होता, ठीक है, टीबी। तो ये जो क्वेश्चन थे ये आपके हो चुके हैं आपके हंड्रेड। वीडियो ज़्यादा लेंदी हो रही है इसलिए मैं इसके आगे के क्वेश्चन बाद में आपको लाऊंगा। एक्चुअली ये टू हंड्रेड क्वेश्चंस का है पूरा पेपर, तो हंड्रेड क्वेश्चन मैंने कर लिए, हंड्रेड क्वेश्चन आपको दूसरी वीडियो में मिल जाएंगे। तो होप्स आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाली वीडियो भी आपको मिलते रहें। Thank you, thank you so much.